Hello everyone, I am Varsha and welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप किस तरह से बहुत ही इजीली और अफोर्डेबल प्राइजेस में ग्लास बॉटल्स पर डेकोपाज कर सकती हैं। फ्रेंड्स, आप सभी को तो पता ही होगा कि डेकोपाज अभी बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडी आर्ट वर्क है। डेकोपाज बेसिकली एक यूरोपियन आर्ट फॉर्म है जिसमें हम बहुत ही ब्यूटीफुल से प्रिंटेड पेपर्स या फिर प्रिंटेड फैब्रिक्स को किसी भी सरफेस पर स्टिक करके उन्हें बहुत ही ब्यूटीफुल बना सकते हैं, ब्यूटीफुली मेकओवर दे सकते हैं। तो I hope कि डेकोपाज का ये इजी डीआईवाई आपको अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स, इस डीआईवाई को स्टार्ट करने से पहले मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक मिनी हॉल जिसमें मैंने डेकोपाज से ही रिलेटेड कुछ चीज़ें ऑर्डर की हैं। ये चीज़ें मैंने ऑर्डर की हैं इट्सी बिट्सी से। तो चलिए इस हॉल को स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले मैंने कुछ डेकोपाज से रिलेटेड चीज़ें मंगवाई हैं और कुछ दूसरी चीज़ें भी हैं। तो सबसे पहले मैंने इसमें मंगवाई हैं ये बेम्बू स्टिक्स। बेम्बू स्टिक्स मैंने मंगवाई हैं, ये फोर्टी एट रुपीज़ का पैकेट है जिसमें मुझे फिफ्टी स्टिक्स मिली हैं, जिसका यूज़ आप मेरे आने वाले डीआईवाईज में देख पाएंगी। तो देखिए कुछ इस तरीके का ये पैकेट मिला है मुझे। डेकोपाज करने के लिए मैंने कुछ डेकोपाज नैपकिन्स और डेकोपाज पेपर्स ऑर्डर किए थे। तो देखिए मैंने कुछ इस तरीके के फ्लावर पैटर्न्स के डेकोपाज नैपकिन्स मंगवाए हैं। ये नैपकिन्स मुझे मिले हैं थर्टी टू रुपीज़ ईच। अभी इट्सी बिट्सी पर ट्वेंटी परसेंट ऑफ की सेल चल रही थी, जिसकी वजह से मुझे napkin thirty two rupees each में मिले हैं। डेकोपाज नैपकिन्स के बाद मैंने मंगवाए हैं डेकोपाज पेपर्स। यहाँ पर मैंने ये तीन डिफरेंट डिफरेंट प्रिंट्स के पेपर्स मंगवाए हैं। एक पैकेट्स में चार शीट्स आती हैं और ये एक पैकेट मुझे मिला है सिक्सटी रुपीज़ में। decaupage पेपर के बाद मैंने ये क्राफ्ट पेपर मंगवाया है। इस पैकेट में ट्वेल्व शीट्स आती हैं। इसमें आपको बहुत ही अलग अलग प्रिंटेड क्राफ्ट पेपर मिल जाएंगे। इसमें मैंने सेकुलेंट प्रिंट के ये पेपर्स मंगवाए हैं। इसमें ट्वेल्व शीट आती हैं और ये पैकेट मुझे मिला है टू हंड्रेड रुपीज़ में। नेक्स्ट मैंने स्टेंसिल मंगवाए हैं। स्टेंसिल्स मैंने ये तीन पैटर्न्स में मंगवाए हैं। एक मैंने मंगवाया है कुछ इस तरीके का मंडाला पैटर्न में, दूसरा कुछ इस तरीके की बॉर्डर्स बनाने में यूज होगा। इसमें चार पैटर्न्स है बॉर्डर्स की। और नेक्स्ट मैंने कुछ इस तरीके का लेटर्स में ये स्टेंसिल मंगवाया है। ईच स्टेंसिल मुझे मिला है वन फोर्टी फोर रुपीज़ में। तो ये था इट्सी बिट्सी का एक मिनी हॉल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे decaupage डीआईवाई को।
Decaupage D I Y को करने के लिए मैंने ये दो वाइन बॉटल्स ली हैं, जिन्हें मैंने अच्छी तरीके से वॉश करके इनके सरफेस को अच्छी तरीके से ड्राई कर लिया है। अब इसके लिए सबसे पहले हम बनाएंगे जेसो को। Gesso basically as a primer work करता है। आप इसे किसी भी सरफेस के ऊपर एज ए प्राइमर लगा सकती हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बनाएंगे जेसो को। जेसो बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। तो चलिए सबसे पहले हम जेसो को बना लेते हैं। जेसो को बनाने के लिए आपको सिर्फ दो चीज़ें चाहिए, पी ओ पी पाउडर और ग्लू। इन दोनों चीज़ों की क्वांटिटी को हमें इक्वल रखना है। मैंने दो चम्मच पी ओ पी पाउडर लिया है, इसमें मैं डाल दूंगी दो चम्मच ग्लू को और इन दोनों चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, जब हम जेसो को किसी भी सरफेस के ऊपर एज ए प्राइमर यूज़ करते हैं तो जब हम उसके ऊपर कोई भी पेंटिंग करते हैं तो उसके ऊपर कलर्स काफ़ी अच्छी तरीके से स्टे करते हैं। तो इस तरीके से आप जेसो को बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट सरफेस पर बहुत ही ईजिली यूज़ कर सकती हैं। पी ओ पी पाउडर और ग्लू को मिक्स करने के बाद इसमें मैं डाल दूंगी एक स्पून वाइट एक्रेलिक कलर, जिससे कि इसका एक ब्राइट वाइट कलर आ जाएगा। आप चाहें तो जेसो को कलरफुल भी बना सकती हैं, इसमें कोई भी कलरफुल एक्रेलिक कलर डालकर इसे आप कलरफुल भी बना सकती हैं। जनरली लोग वाइट जेसो ही प्रीफर करते हैं, जो कि हर एक डेकोपाज नैपकिन के साथ अच्छी तरीके से वर्क करता है। अब इस जेसो को हम हमारी ग्लास बॉटल के ऊपर लगाएंगे। ग्लास बॉटल पर ये जेसो को लगाने के लिए मैं स्पॉन्ज का यूज कर रही हूँ। ग्लास बॉटल पर आप इस जेसो को स्पॉन्ज से ही लगाइए। अगर आप ब्रश का यूज करेंगे तो ब्रश के स्ट्रोक्स इसके ऊपर आ जाते हैं, जो कि दिखने में अच्छे नहीं लगते हैं। स्पॉन्ज से इसके ऊपर एक बहुत ही फिनिशिंग वाला लुक आएगा। तो यहाँ पर इस जेसो की मैंने डबल कोटिंग कर दी है इन बॉटल्स के ऊपर। इस जेसो की दो लेयर लगाने के बाद हमें इसे अच्छी तरीके से ड्राई होने देना है। और देखिए, प्राइमर को लगाने के बाद हमारी ये बॉटल अब डेकोपाज करने के लिए बिल्कुल रेडी है। डेकोपाज को करने के लिए हमें चाहिए Mod Podge. Mod Podge basically एक ग्लू है, जिसकी हेल्प से हम किसी भी नैपकिन या फिर फैब्रिक को सरफेस के ऊपर स्टिक करते हैं। तो मॉड पॉज को बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। मॉड पॉज बेसिकली एक डाइल्यूटेड ग्लू रहता है, जिसकी कंसिस्टेंसी थिन रहती है। तो यहाँ पर मैंने दो स्पून ये फेविकोल लिया है और इसमें मैं डाल दूंगी डेढ़ स्पून पानी। इन दोनों चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसमें एक स्पून पानी भी डाल सकती हैं। तो इन चीज़ों को, पानी और ग्लू को हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और हमारा ये मॉड पॉज बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा मॉड पॉज बिल्कुल रेडी है और प्राइमर लगकर हमारी बॉटल भी अच्छी तरीके से ड्राई हो चुकी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डेकोपाज को। डेकोपाज को करने के लिए मैंने ये वाला फ्लावर पैटर्न का बहुत ही ब्यूटीफुल सा डेकोपाज नैपकिन लिया है। फ्रेंड्स, डेकोपाज नैपकिन के नीचे एक और पेपर की लेयर लगी रहती है, जिसे हमें निकालने के बाद ही इसे किसी भी सरफेस के ऊपर स्टिक करना रहता है। तो देखिए, मैंने इसके नीचे से ये पेपर की लेयर को इस तरीके से अलग कर लिया है। अब हम इन फ्लावर पैटर्न्स को अलग करेंगे, इन्हें निकालेंगे, जिससे कि हमें बॉटल के ऊपर स्टिक करने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरीके से इस नीचे वाले पेपर को अलग कर लिया है। अब इन फ्लावर पैटर्न को हम निकालेंगे अलग अलग शेप्स में। तो यहाँ पर इन्हें निकालने के लिए हम यूज़ करेंगे वेट ब्रश का। डेकोपाज नैपकिन्स को आप कभी भी सीजर से मत कट कीजिए, जिससे कि इसका लुक दिखने में अच्छा नहीं आता है। आप इसे हमेशा कुछ इस तरीके से गीला ब्रश करते हुए लगाइए और इसे बाद में फाड़ लीजिए, जिससे कि इसका एक बहुत ही रो टेक्सचर आता है, जो दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो जिस जिस पैटर्न्स में मुझे फ्लावर चाहिए थे उस पैटर्न में मैंने ये गीला ब्रश इस तरीके से इसके ऊपर लगा दिया है, जिससे कि बहुत ही ईजीली ये डेकोपाज नैपकिन फट जाएगा। और अगर आप चाहें तो इस गीले ब्रश को लगाने के बाद भी इसके नीचे वाले जो एक और पेपर एक्स्ट्रा लेयर रहती है उसे बाद में भी आप निकाल सकती हैं। मैंने पहले ही इस नीचे वाली लेयर को अलग करके इसके ऊपर ये गीला ब्रश लगाया है। आप चाहें तो गीला ब्रश लगाने के बाद भी नीचे वाली लेयर को अलग कर सकती हैं। तो देखिए, मैंने कुछ इस तरीके से अलग अलग पैटर्न्स में इन फ्लावर्स को निकाल लिया है। अब हम इन फ्लावर्स को स्टिक करेंगे हमारी बॉटल्स के ऊपर। अब हम हमारी बॉटल के ऊपर लगाएंगे मॉड पॉज को, जो कि हमने पहले ही रेडी किया हुआ था। मॉड पॉज बेसिकली एक डाइल्यूटेड ग्लू है, जिसे कि हम हमारी बॉटल के ऊपर लगा लेंगे। जिन शेप्स में हमने हमारे फ्लावर्स को निकाला है उसी तरीके से हमें इसके ऊपर ये ग्लू लगाते हुए हमारे डेकोपाज नैपकिन को इसके ऊपर स्टिक करते जाना है।
ग्लू को लगाने के बाद हमें हमारे डेकोपाज नैपकिन को बहुत ही जेंटली इसके ऊपर रखना है और बहुत ही हल्के हाथों से देखिए जहाँ जहाँ हमने ग्लू लगाया है उसे रखते हुए अब हम लेंगे एक ड्राई ब्रश को और इसके ऊपर हमें घुमाते हुए इस पेपर को इसके ऊपर स्टिक कर देना है। ड्राई ब्रश की हेल्प से ये पेपर बहुत ही अच्छी तरीके से इसके ऊपर स्टिक होगा और बहुत ही फिनिशिंग से इसके ऊपर लगेगा, जिससे कि इसका लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छा और फिनिश वाला आएगा। तो बहुत ही जेंटली इस प्रोसेस को हमें फॉलो करते जाना है। मॉड पॉज ग्लू को लगाते हुए इसके ऊपर बहुत ही हल्के हाथों से इन पेपर्स को स्टिक करते जाना है और ड्राई ब्रश की हेल्प से इन्हें ऊपर लगाते जाना है, जिससे कि ये पेपर्स इस बॉटल के ऊपर अच्छी तरीके से स्टिक हो जाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी पूरी बॉटल पर मैंने इस डेकोपाज नैपकिन को स्टिक कर दिया है और इसके नेक के अराउंड अब मैं स्टिक करूंगी जूट थ्रेड को। यहाँ पर जूट थ्रेड को मैं मॉड पॉज लगाकर ही स्टिक कर रही हूँ, जिससे कि इसकी नेक अच्छी तरीके से कवर हो जाएगी और दिखने में भी ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा।
जूट थ्रेड को इसकी नेक के राउंड लगाने के बाद अब हम थोड़ा सा एक्रेलिक पेंट इसके ऊपर करेंगे। जहाँ जहाँ थोड़ी गैप छूट गई है वहाँ पर हम एक्रेलिक पेंट करेंगे। फ्रेंड्स, एक्रेलिक पेंट हमें वही लेना है जो कि हमारे डेकोपाज नैपकिन में ऑलरेडी हो, उसके सिमिलर लुक वाला ही हमें कोई एक्रेलिक पेंट लेना है। यहाँ पर मैंने लाइट पिंक कलर लिया है जो कि डेकोपाज हमारे फ्लावर्स में बना हुआ है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस जूट थ्रेड के ऊपर भी थोड़ा सा ये लाइट पिंक कलर कर दिया है जिससे कि इसका एक सिमिलर लुक आएगा। तो यहाँ पर इस जूट थ्रेड के ऊपर और जहाँ जहाँ थोड़ी थोड़ी गैप छूट रही है, थोड़ी ऊपर की साइड और थोड़ा नीचे की ओर मैंने ये कलर कर दिया है जिससे कि एक सिमिलर लुक आएगा और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी लगेगा। एक्रेलिक पेंट को करने के बाद अब हम इसके ऊपर एक लेयर करेंगे mod podge ग्लू की, जिससे कि ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से स्टिक हो जाएगी और इसके ऊपर बहुत ही अच्छी एक शाइन भी आएगी। तो यहाँ पर मैंने इस बॉटल को चारों ओर से अच्छी तरीके से mod podge ग्लू से कवर कर लिया है। फ्रेंड्स, mod podge ग्लू की एक लेयर को लगा देने के बाद जब ये अच्छी तरीके से ड्राई हो जाए तो आप इसके ऊपर एक कोट वार्निश का भी ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि इसके सारे कलर्स अच्छी तरीके से सील हो जाएंगे और इसके ऊपर एक बहुत ही अच्छी शाइन आती है जो कि दिखने में बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती हैं। तो देखिए रेडी है हमारी ये ब्यूटीफुल सी decoupage glass bottle. Friends, next decoupage bottle हम बनाएंगे गिफ्ट रैपर के साथ। अगर आपके पास डेकोपाज नैपकिन नहीं भी है तो आप इस तरीके के ब्यूटीफुल से गिफ्ट रैपर के साथ बहुत ही ब्यूटीफुल सी डेकोपाज बॉटल बना सकती हैं। तो देखिए मैंने ये बॉटल ली है जिसके ऊपर हमने पहले ही प्राइमर लगाकर इसे ड्राई किया हुआ है। अब हम इस गिफ्ट रैपर को इस बॉटल की मेजरमेंट करते हुए सेम उसी पैटर्न में कट कर लेंगे। इस गिफ्ट रैपर को हमें हमारी बॉटल की साइज़ के अकॉर्डिंग कट कर लेना है। फ्रेंड्स, डेकोपाज नैपकिन टेक्सचर में बहुत ही ज़्यादा थिन रहता है, बहुत ही इजीली किसी भी सरफेस के ऊपर स्टिक हो जाता है। लेकिन जब हम गिफ्ट रैपर को as a decoupage paper use करेंगे तो सबसे पहले हमें इस पेपर को थोड़ा सा सॉफ्ट बनाना होगा, जिसके लिए देखिए मैंने इस पेपर को एक सरफेस के ऊपर रखा है, एक प्लास्टिक इस तरीके से लिड के ऊपर रख दिया है और अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा गीला फैब्रिक लेकर इसके ऊपर रब करेंगे, जिससे कि ये पेपर थोड़ा सोगी हो जाएगा। आप चाहें तो किसी भी वाटर स्प्रे से भी इसके ऊपर थोड़ा सा वाटर स्प्रे कर दीजिए, जिससे कि ये अच्छी तरीके से थोड़ा सोगी हो जाएगा, थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। तो देखिए मैंने गीले कपड़े को इसके ऊपर घुमा दिया है, जिससे कि ये थोड़ा सोगी हो गया है और अब ये बहुत ही ईजिली किसी भी सरफेस पर as a decoupage paper he work करेगा। अब इस गिफ्ट रैपर को हम मोड पॉज लगाते हुए इस बॉटल के ऊपर स्टिक कर लेंगे, जैसे कि हमने डेकोपाज नैपकिन को बॉटल के ऊपर स्टिक किया था। इस तरीके के गिफ्ट रैपर के साथ डेकोपाज करना काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है, क्योंकि गिफ्ट रैपर काफ़ी ज़्यादा स्टिफ रहता है, इसमें फटने का डर भी नहीं रहता है। तो अगर आपके पास इस तरीके के ब्यूटीफुल से अच्छी प्रिंट्स वाले गिफ्ट रैपर रखे हैं तो आप एक बार इस तरीके का डेकोपाज ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I am sure कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। पेपर को स्टिक करने के बाद अब हम बची हुई गैप को एक्रेलिक कलर से फिल कर देंगे, जिससे कि इन सभी चीज़ों का एक सिमिलर लुक निकल कर आएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने लाइट ग्रीन कलर इसके ऊपर कर दिया है और इसके ऊपर मैं हल्का सा ब्लैक कलर कर दूंगी, जिससे कि इस बॉटल की लीव्स जैसा ही कलर आएगा इसके ऊपर वाले एरिया में और नीचे वाले एरिया में भी। एक्रेलिक कलर से इस बची हुई गैप को फिल करने के बाद मैंने इसके नेक के अराउंड भी जूट थ्रेड को इसके ऊपर स्टिक कर दिया था और इसकी नेक पर भी जूट थ्रेड को लगाने के बाद उसके ऊपर भी थोड़ा सा कलर कर दिया है। और लास्ट में हम इसके ऊपर एक मॉड पॉज की लेयर लगाकर इसके ऊपर वार्निश स्प्रे कर देंगे और रेडी है हमारी ये ब्यूटीफुल सी decoupage bottles. Friends, I hope कि डेकोपाज का ये easy DiY आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे कर दीजिए। मिलती हूँ मेरे एक और इंटरेस्टिंग DIY के साथ। Till then take care and bye bye.